Hello everyone, good afternoon to all of you. Hope आपकी प्रिपरेशन अच्छे से चल रही होगी और आप अच्छे से सारे मॉक्स लगा रहे होंगे और उनका एनालिसिस कर रहे होंगे। अब अराउंड सेवन डेज बचे हैं आपको एग्जाम से रिलेटेड। तो मैं आपके पास इसलिए आया हूँ क्योंकि कई सारे बच्चों के डाउट्स आ रहे थे कि सर जो Numericals हैं उन्हें कैसे अटेम्प्ट किया जाए या कैसे प्रिपेयर किया जाए। तो आज की वीडियो का हमारा टारगेट क्या है कि भाई Numericals जब हम कैसे फेस करें एग्जाम में और प्रिपरेशन में किन किन बातों का ध्यान रखें जब हम Numericals के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। ठीक है, देखो सबसे पहले स्ट्रेटेजी बताने से पहले तो हम ये डिस्कस करते हैं कि भाई Numericals कहाँ कहाँ से पूछे जा सकते हैं। अगर मैं आपके सिलेबस की बात करूं तो पार्ट ए है इंग्लिश, जिसमें Numericals का कोई लेन देन नहीं है। पार्ट बी के अंदर हमारे पास तीन ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिसके अंदर Numericals पूछे जा सकते हैं। जो मेजर पोर्शन आता है हमारा, जो हमारा मेजर पोर्शन है वो है न्यूमेरिकल एबिलिटी, राइट, जो कि मैथ्स के या क्वांट के क्वेश्चंस हो गए, जो कि हम मैथ्स या क्वांट के Numericals हो गए, जिसमें हमारे अगर मैं टॉपिक्स की बात करूं जैसे प्रॉफिट एंड लॉस के क्वेश्चंस आ जाते हैं, राइट, डीआई आ जाएगा, राइट, ये जनरल क्वेश्चंस आ जाते हैं। ये हो गया हमारे क्वांट के जो Numericals आएंगे। अब बच्चे कुछ गलती कर बैठते हैं, वो सोचते हैं सिर्फ ये न्यूमेरिकल एबिलिटी और लॉजिकल रीजनिंग के अंदर ही Numericals हैं, लेकिन हमारे Numericals थर्ड topic जो कि हमारा है principles of accounting and financial management, इससे भी Numericals आने के चांसेस हैं। तो फर्स्ट Numericals तो न्यूमेरिकल एबिलिटी में से आएंगे ही आएंगे, और दूसरा प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग में, प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग में बात करूं मैं तो प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग में हमारे पास चैप्टर है जैसे कि अकाउंटिंग इक्वेशन, अकाउंटिंग इक्वेशन, फिर उसके बाद जैसे पार्टनरशिप हो गया, फिर डेप्रिसिएशन हो गया, डेप्रिसिएशन का इजी क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है, इजीली न्यूमेरिकल फ्रेम हो सकता है। फिर शेयर से, शेयर से भी Numericals फॉर्म हो सकते हैं। तो कई सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग से भी Numericals आने के चांसेस हैं। सिमिलरली अगर मैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट की बात करूँ तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट में से भी Numericals आ सकते हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट जैसे हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल निकालना आ गया, या फिर वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स आ गया, या फिर वैल्यूएशन ऑफ डिबेंचर्स आ गया। तो इन सबसे भी हमारे कई ऐसे टॉपिक्स हैं जिनसे Numericals ईजिली फ्रेम किए जा सकते हैं, अच्छे और ईजी Numericals भी फ्रेम हो सकते हैं। तो जब हम Numericals की प्रैक्टिस की बात करेंगे तो हमें ध्यान रखना है सिर्फ न्यूमेरिकल एबिलिटी से नहीं, हमें ध्यान रखना है कि प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग और फाइनेंशियल मैनेजमेंट से भी न्यूमेरिकल आने के चांसेस हैं। और अगर बात करूँ बाकी, बाकी किसी से मेरे को डाउट नहीं है कि भाई मतलब लग नहीं रहा कि Numericals पूछे जाएंगे, जैसे एच आर एम, मार्केटिंग, ये सारे थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स हैं। आर टी आई वगैरह हो गया, एक्ट हो गया, कंप्यूटर एप्लीकेशन हो गया, जनरल साइंस हो गया, पबएड हो गया, फ्रीडम मूवमेंट हो गया, ये हमारे थ्योरेटिकल है। लेकिन हमारे प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग और फाइनेंशियल मैनेजमेंट थ्योरी भी है और प्रैक्टिकल भी है, तो चांसेस हैं कि प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी देखने को मिले। जैसे लास्ट टाइम पार्टनरशिप का क्वेश्चन था।
पार्टनरशिप का थ्योरी का क्वेश्चन प्रैक्टिकल था, न्यूमेरिकल था, ठीक है। कोई टफ Numericals नहीं आएंगे, लॉन्ग Numericals नहीं आएंगे, आपको छोटे Numericals मिलेंगे एक या दो मार्क्स वाले जो एमसीक्यू बेस में पूछ सकें। तो सबसे पहले इनकी प्रिपरेशन कैसे करनी है Numericals की, तो देखो जब तुम प्रिपरेशन कर रहे हो तो इन बातों का ध्यान रखना। सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात, कोई भी टाइप का न्यूमेरिकल हो, जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो फोकस करो कंसेप्ट के ऊपर। आजकल पेपर इतने इजी नहीं बन रहे। अगर आपने प्रीवियस ईयर उठा के देखा तो वो 2012 का है। आजकल जो पेपर बन रहे हैं वो कंसेप्ट बेस्ड बन रहे हैं, डायरेक्टली कोई फॉर्मूला अप्लाई नहीं होता। तो सबसे पहले अपनी कंसेप्चुअल क्लैरिटी लाओ हर एक topic की। अगर आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी होगी तो जितना मर्जी वो न्यूमेरिकल को घुमा ले आपसे, वो ईजिली सॉल्व होगा, ठीक है। फिर हमें साथ साथ ट्राई करना है कि कंसेप्चुअल क्लैरिटी के साथ साथ हमारा जो फॉर्मूला है उसके पीछे का अगर हम लॉजिक जान सकते हैं, रीज़न जान सकते हैं, कंसेप्ट जान सकते हैं, तो वो भी जाने। फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल लेके बताता हूँ आपको। जैसे अगर मैं बात करूँ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, फाइनेंशियल मैनेजमेंट या अकाउंटिंग की बात करूँ तो उसमें एक चैप्टर आता है रेशियो एनालिसिस। अब रेशियो में एक हमारे पास रेशियो है dividend payment pay out ratio, dividend pay out ratio, जिसका फॉर्मूला होता है डीपीएस अपॉन में ईपीएस। तो इस फॉर्मूले को जैसे मैं मेरे को रटने की जरूरत नहीं है, मैं अपने लॉजिकल रीजनिंग के कारण, मतलब रीजनिंग से भी इस फॉर्मूले को याद कर सकता हूँ कि कंपनी ने जितना अर्न किया उसमें से कितना डिविडेंड पे किया। तो इसे रिमेंबर रखने की जरूरत नहीं है, बस मेरे को कंसेप्ट क्लियर है, ठीक है, समझ आ गई। तो कंसेप्ट पे फोकस जरूर करना है। फिर कंसेप्ट के बाद बात करूं तो भाई सिर्फ कंसेप्ट नहीं, हमें फॉर्मूले भी लर्न रखने ही पड़ेंगे। मतलब ये नहीं कि कंसेप्ट समझ लिया तो फॉर्मूले को लर्न नहीं किया, फॉर्मूलों को लर्न करना है प्रॉपरली। अब लर्न करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, सारे फॉर्मूले चैप्टर से, जिस चैप्टर से रिलेटेड आपको लग रहा है फॉर्मूला पूछा जा सकता है, उसको एक शीट पे लिख लेंगे। तो सारे फॉर्मूले हम एक ही साइड लिख लेंगे और डेली बेसिस पे उसे रिवाइज करेंगे, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट का हो, फाइनेंशियल अकाउंटिंग का हो, फाइनेंशियल मैनेजमेंट का हो, या अगर आप अब न्यूमेरिकल एबिलिटी क्वांट के क्वेश्चन देख रहे हैं, डी I S I हो गया, कोई भी फॉर्मूला है तो उसे एक शीट पे रख लेंगे ताकि आप बार बार इसे रिवाइज कर सकें। होगा क्या, मान लो अगर सिर्फ फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बात करूं तो उसमें कई सारे डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स हैं, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स हैं, सिमिलरली क्वांट में डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स हैं। हर एक को अगर revision करनी होगी तो ऐसे आपको बार बार खोलना पड़ेगा। वहीं अगर आपके पास सारे फॉर्मूलेज एक पेज पे या दो पेजेस पे लिखे होंगे तो आप इजीली रिवाइज कर पाएंगे और लर्न कर पाएंगे, ठीक है। सबसे पहले क्या कि हमारे जो Numericals हैं, जो फॉर्मूलेज हैं, उनका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए हमें topic का, फिर फॉर्मूलेज को लर्न करना है।
ठीक है। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूले की हमें प्रैक्टिस करनी है, क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। होता क्या है स्टूडेंट्स गलती क्या कर देते हैं कि भाई उन्होंने देखा फॉर्मूला पढ़ लिया, कंसेप्ट देख लिया, तो भाई चलो न्यूमेरिकल हो जाएगा। देखा क्वेश्चन, भाई क्वेश्चन रीड कर रहे हैं कि हाँ भाई ये ये क्वेश्चन में गिवन है, अरे ये तो ईजी सा, ये तो हमने ऐसे पढ़ा, ये ऐसे ऐसे हो जाएगा, ऐसे करके नेक्स्ट क्वेश्चन में चले जाते हैं। लेकिन पेपर के टाइम फंस जाते हैं, उनसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते। जो अगर ईजी से ईजी भी क्वेश्चन है तो आपको उसे एक बार खुद हाथों से सॉल्व करके ट्राई करना है। ठीक है, समझ आ गई? क्योंकि अगर ये होगा ना कि हाँ भाई आता है आता है आता है, तो उससे पेपर में नहीं होगा फिर आपसे सॉल्व। तो क्वेश्चंस को सॉल्व करके ज़रूर चेक करना है। और एंड में हमारे जितने हो सके मॉक टेस्ट लगाने हैं। मॉक टेस्ट लगाने से क्या होता है, देखो कभी कभार क्या होता है, हम विदाउट एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होते हैं तो हमारे आंसर आ रहे होते हैं। हम पेपर में देने गए, पेपर देने में हमारे साथ क्या हो रहा है कि हम क्वेश्चन तो कर रहे हैं लेकिन जो आंसर निकाल रहे हैं वो एमसीक्यू में मैच नहीं हो रहा। फिर हम गलतियाँ करते हैं, उस क्वेश्चन को दोबारा करते हैं, दोबारा करते हैं, दोबारा करते हैं, जिससे हमारा टाइम वेस्ट हो जाता है पेपर में। तो जितने हो सके मॉक्स लगाओ। मॉक से एक एडवांटेज और होगा, एक तो एमसीक्यू मतलब पेपर करने की स्ट्रेटेजी बनेगी, साथ साथ कितना टाइम कंज्यूम कर रहे हो आप वो भी पता चलेगा। अगर आपको लग रहा है कि आप Numericals को सॉल्व करने में ज़्यादा टाइम वेस्ट कर रहे हो तो उसको स्किप करना सीखो, अगले क्वेश्चन पे जाने की कोशिश करो। जैसे मैं बताता हूँ, एक बार स्टूडेंट के साथ हुआ क्या, वो SEBI का एग्जाम देने गया, वो मुझे आगे बाद में बता रहा था कि भाई उसको एक रेशियो एनालिसिस का क्वेश्चन उसका अटक गया। अटक क्या गया, उसे फॉर्मूला आता था, सब कुछ आता था, लेकिन ऑप्शंस में आंसर मैच नहीं हो रहा था। अब वो वहाँ अटक गया, अटक कैसे गया, उसको लग रहा है भाई ये क्वेश्चन तो मैं कर लूँगा, मेरे को नंबर आ जाएंगे, मार्क्स आ जाएंगे, फुल मिल जाएंगे, क्योंकि फॉर्मूला उसे पता है। लेकिन जितनी बार वो सॉल्व करता उसका उसका ऑप्शन में आंसर मैच ना होता। अब उसने दो तीन बार किया, उस दो तीन बारी में उसने टेन फिफ्टीन मिनट्स वेस्ट कर दिए। जब टेन फिफ्टीन मिनट वेस्ट कर दोगे पेपर में तो फिर ऑब्वियस है तुम्हारा पेपर क्लियर नहीं होगा, कहीं ना कहीं तुम दूसरे क्वेश्चन का टाइम यूटिलाइज कर रहे हो। तो इस बात का भी ध्यान रखना है न्यूमेरिकल सॉल्व करते वक्त कि हम ज़्यादा टाइम ना दें Numericals पे। वैसे तो हमारे पास बहुत ज़्यादा टाइम है, टू आवर्स ड्यूरेशन है हमारे एग्जाम की, तो बहुत सफिशिएंट टाइम है as compare to other exams. अगर आपका न्यूमेरिकल अटके बीच में एक बार सॉल्व करने में या ज़्यादा टाइम कंज्यूम करे, तो आपको प्रैक्टिस बनानी है कि भाई तुम उसे स्किप करोगे और नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाओगे। ठीक है। अगर आप वीक हो न्यूमेरिकल सॉल्व करने में तो एक बात और ध्यान रखना ना, अगर वीक हो, अगर आपकी क्वांट या फिर सॉल्विंग पोर्शन वीक है, तो ट्राई करना जो न्यूमेरिकल वाला पोर्शन है वो आप एंड में ही करो।
ठीक है, एग्जाम्स में हुआ क्या था कि भाई लास्ट टाइम SEBI में हुआ क्या था, उन्होंने एक दो की बजाय फाइव टेन Numericals डाल दिए थे, मतलब बहुत अच्छे Numericals, ज़्यादा Numericals डाल दिए थे, तो जिससे हो क्या रहा था, टाइम कंज्यूम हो रहा था, बच्चों के बाकी क्वेश्चन स्किप हो रहे थे। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि अगर Numericals ज़्यादा हैं तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करने के बजाय पहले जो जो वो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है वो कर लिए और बाद में Numerical कर लिए। ये स्ट्रेटेजी आपको एग्जाम सेंटर में डिसाइड करनी है। हाँ, अगर आपको लग रहा है कि ईजिली हो रहा है Numerical तो उसे जल्दी से अटेम्प्ट कर लो वहीं पे। अगर आपको लग रहा है लॉन्ग Numerical है तो उसे एंड के लिए सेव कर लो। वैसे तो आपके पास बताया ही टू आवर्स बहुत सफिशिएंट टाइम होगा सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। And I am expecting difficult numericals आपके आएंगे नहीं, ईजी वंस ही होंगे। ठीक है, जिसका भी और होता है डी आई सॉल्व करने बैठ रहा है और बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट कर दिया, तो इस बात का भी ध्यान रखना है आपने। जब आप जितने मॉक टेस्ट दोगे उधर से आपको पता चलता रहेगा कि हाँ भाई कितनी आपकी स्पीड है। ठीक है, अब एक चीज़ और हो सकती है, कभी कभार ऑप्शंस में क्या करते हैं, जब हम Numerical सॉल्व कर रहे होते हैं तो हम ऑप्शंस की भी हेल्प ले सकते हैं। क्या कर सकते हैं, ऑप्शंस की भी हेल्प ले सकते हैं। सर ऑप्शंस की हेल्प मतलब मान लो कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई या कोई इक्वेशन बन गई, तो ऑप्शंस के थ्रू भी हम सॉल्व कर सकते हैं, या ऑप्शन में एलिमिनेशन लगा सकते हैं कि भाई ये आंसर नहीं हो सकता, ये आंसर नहीं हो सकता, ये हो सकता है, उससे हमारा टाइम सेव हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको और भी कोई डाउट्स हैं तो वो आप हमारे Telegram channel ESI deputy director Anuj Jindal पे पूछ सकते हैं। I will reply on I reply you there. ठीक है, और अदर फैकल्टीज भी, अदर सब्जेक्ट्स की फैकल्टीज भी आपको वहाँ पे रिप्लाई करेंगी। Any doubt you can ask it in the Telegram group. ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए और बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए। So that's all for today. Bye bye, take care, see you soon.